हंड्रेड के के लिए बहुत बहुत बधाई और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। हंड्रेड के का स्पेशल वीडियो आज शाम को आने वाला है, डू नॉट मिस दैट. कैसे लिखेंगे आप एक youtube वीडियो की title और डिस्क्रिप्शन को ताकि आपके पास में और ज्यादा व्यूज आ पाए। मैं आपको इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन और title के बारे में हर एक इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा जो आप लोगों को जाननी चाहिए और कुछ ऐसी सच्चाइयों के बारे में बताने वाला हूं इन्हीं चीजों से रिलेटेड जो आप लोगों को जरूर जानना चाहिए।
It's not a game. It's a rage thing.
हेलो एवरीवन, मैं हूं अखिल Paisa Waisa से और मैं आपका स्वागत करना चाहूंगा in episode 13 of how to grow on YouTube. और यहां पे इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं अबाउट titles एंड डिस्क्रिप्शन। किस तरीके के title लिखने चाहिए, कैसे लिखने चाहिए और आप कैसे उन चीजों को करके ज्यादा VIEWS पा सकते हैं। अब उसके पहले कि मैं वीडियो को स्टार्ट करूं, मैं आपको बता दूं कि हमारा जो गिव अवे है for a tripod and a mic वो चल रहा है। आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पार्टिसिपेट करने के लिए इस वीडियो में कमेंट करना है और इस वीडियो को लाइक करना है। शेयर करेंगे तो इवन बेटर। बात करते हैं इस वाले वीडियो की। देखो, सबसे पहले तो कुछ रियलिटीज के बारे में बात कर लेता हूं। सबसे पहली चीज तो यह है कि कोई भी title और डिस्क्रिप्शन लिखने का एक ही तरीका नहीं होता है, एक ही अच्छा तरीका नहीं होता है। देयर इज नथिंग प्रूवन। आप लोगों को ज्यादातर youtube पर बात करते हुए देखेंगे कि आपको जाना है, सर्च करना है, आपके title में कीवर्ड्स होने चाहिए, 3 या 4 कीवर्ड्स होने चाहिए, डिस्क्रिप्शन में वही चीज को आप कॉपी पेस्ट करनी चाहिए। हर कोई इसी चीज के बारे में बात करता है and this is not how it is. देखो, मैं ऑफकोर्स मानता हूं कि video seo नाम की चीज होती है जिसके बारे में मैं आपको डेफिनेटली बताने वाला हूं काफी सारी सही सही चीजें जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, पर किसी भी चीज को करने का सिर्फ एक ही तरीका डिफाइन कर देना इज एक्चुअली नॉट राइट, क्योंकि काफी सारे ऐसे लोग हैं जो उन चीजों को नहीं करते हैं फिर भी उनके चैनल को ग्रोथ मिलती है। वो कैसे मिलती है, ज्यादा व्यू कैसे आते हैं, उन सभी चीजों के बारे में भी बात करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसी रीजन से मैं आपको सिर्फ एक ही घिसे पिटे तरीके के बारे में बात करके ये नहीं बोलने वाला हूं कि भाई आपको सिर्फ यही चीजें करनी है and this is the end of the story. अब मेरी इसी बात को मैं थोड़ी और गहराई में आपको समझाऊं, इस चीज के लिए आपको यह समझना होगा कि एक title का या डिस्क्रिप्शन का नेचर कैसा होना चाहिए। सबसे पहली चीज वो होनी चाहिए रेलेवेंट, यानी कि जिस तरीके का वीडियो कर रहे हैं उस वीडियो से रिलेटेड आपका title और डिस्क्रिप्शन होना चाहिए जो उस चीज को डिफाइन करेगा। दूसरी चीज होनी चाहिए डिस्क्रिप्टिव, यानी कि वो title और डिस्क्रिप्शन ऐसा होना चाहिए जो सामने वाला बंदा पढ़े तो उसको पता लग जाए कि ये वीडियो इस चीज के ऊपर है। अगर ऐसा होता है तो आप व्यूअर का ट्रस्ट गेन कर लेते हैं, व्यूअर आपका वीडियो ज्यादा ड्यूरेशन तक देखता है, जो अल्टीमेटली आपको हेल्प करता है इन गेटिंग मोर VIEWS, और इसी रीजन की वजह से youtube उसको पुश करता है। अब क्योंकि हम यहाँ पे titles की बात कर रहे हैं और title को यूज करके बहुत ज्यादा VIEWS आने की बात कर रहे हैं, तो हम कैसे बोल सकते हैं इस वर्ड को जिसका नाम है क्लिक बेट। आप लोगों में से कुछ लोगों के हिसाब से मैं भी क्लिक बेट titles यूज करता हूं, जो ऑफकोर्स मैं अग्री करूंगा कि मैं करता हूं, पर इस बात को थोड़ा और डिटेल में समझाने के लिए यह समझ लेते हैं कि क्लिक बेट के दो प्रकार होते हैं। मैं ना ये चीज ना अपने क्लिक बेट title यूज करने के रीजन को जस्टिफाई करने के लिए नहीं बता रहा हूं, इंफॉर्मेशन सेक के लिए बता रहा हूं। पहले तरीके का क्लिक बेट title होता है रेलेवेंट बट मोर अट्रैक्टिव। ये चीज ना काफी सारे लोग करते हैं। वो करते क्या है कि वीडियो में से कोई ऐसी इंपॉर्टेंट अट्रैक्टिव चीज जिसके बारे में मात्र कुछ सेकंड बात की गई हो, पर अगर वो title में यूज होता है तो उनको ज्यादा अट्रैक्शन मिलता है। जैसे से फॉर एग्जांपल, अगर मैंने पूरी वीडियो में आपको सिर्फ और सिर्फ कोई इंफॉर्मेशन के बारे में बात करी, पर मैंने कहीं ना कहीं मेंशन किया है कि भाई अगर आप ये चीज करते हो या फिर लोग ऐसा धोखा देते हैं तो आप एक्चुअली में डबल पैसा कमा सकते हो, तो मैंने वीडियो का title रख दिया how to double your money. इससे देखो होगा ये कि जो व्यूअर्स होंगे, प्रोस्पेक्टिव व्यूअर्स होंगे, वो अट्रैक्ट होंगे उस title की तरफ और वो वीडियो को देखेंगे। वीडियो देखने के बाद में दे विल अंडरस्टैंड कि भाई इसका रिलेवेंस क्या है इस पर्टिकुलर वीडियो से जो उस वीडियो में बात की गई है, तो लोग समझेंगे और उनको पता लगेगा कि भाई ये जो क्लिकबेट है ये एक्चुअली में है तो क्लिकबेट, पर कहीं ना कहीं रिलेटेड है वीडियो से। दूसरा क्लिकबेट होता है इररिलेवेंट और इलॉजिकल, जो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव होता है। जैसे से फॉर एग्जांपल अगर मैंने आपको इस नॉर्मल इंफॉर्मेशन देने वाले वीडियो का अगर मैं title रख दूं कि भाई आप कैसे एक हजार रुपए एक दिन का कमा सकते हैं, प्रीटी श्योर मुझे ना इस चीज को और ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग समझ गए होंगे, आप लोगों ने काफी सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जो ऐसे ऐसे titles को यूज करते हैं जो उनके वीडियो से कहीं से भी कहीं तक मैच नहीं होता है, and that is completely illogical, बस वो उससे बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव होता है। पर यह चीज करने का ना एक नुकसान भी होता है, काफी सारे व्यूअर जो उस पर्टिकुलर title की वजह से वीडियो देखते हैं वो अल्टीमेटली कुछ ही सेकंड्स वीडियो को देख के निकल लेते हैं, जिससे आपको वॉच टाइम पे काफी इंपैक्ट पड़ता है। YouTube उन वीडियोस को बहुत ज्यादा आगे पुश नहीं करता है। पर अगेन हमको ये चीज भी रियलिटी में ध्यान में रखनी पड़ेगी कि काफी सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो रेगुलर बेस पे क्लिकबेट करते हैं और उनको मिलियंस में व्यूज आते हैं। तो इससे डेफिनेटली ये तो क्लियर हो गया कि ये चीज ना बहुत सब्जेक्टिव है, मतलब ये कंप्लीटली क्रिएटर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरीके से अपने वीडियो में title को, थंबनेल को, डिस्क्रिप्शन को यूज करना चाहता है, किस तरीके से लोगों को इंपैक्ट करना चाहता है। क्योंकि कुछ भी आप करो, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो क्लिकबेट करके भी पॉपुलर हुए हैं और बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो क्लिकबेट कभी नहीं करते हैं। तो ये जो चीज है ना, ये प्योरली एक पर्सनल जजमेंट के हिसाब से है, जो आपको करना है वो आप डेफिनेटली कर सकते हो। चलो हमने इन सब गहराइयों के बारे में तो समझ लिया, अब हम मेन मुद्दे की बात करते हैं कि आपका title और डिस्क्रिप्शन आपको कैसे क्रिएट करना होता है। देखो सिंपल सा पहला लॉजिक यह होगा कि आपको उसमें कुछ एक कीवर्ड यूज करना है, पर एट द सेम टाइम आपको उसको अपने हिसाब से एक सेंटेंस बनाना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अपने लैपटॉप पे लेके चलता हूं और दिखाता हूं कि भाई मैं क्या बात कर रहा हूं। तो ये है हमारा चैनल का होम पेज, सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लेना। मान लो कि मैंने एक वीडियो बनाया है जो है ब्लॉगिंग के ऊपर, how to start a blog. अब अगर मान लो मैं यहां पे सर्च करता हूं YouTube के सर्च सेक्शन में how to start a blog, यहां पे मुझे काफी सारे ऐसे सेट ऑफ कीवर्ड्स नजर आ रहे हैं जो डेफिनेटली काफी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आप लोगों के लिए समझना कि ये ही वो चीजें हैं जो सबसे ज्यादा लोग नॉर्मली सर्च करना पसंद करते हैं। अब how to start a blog, how to start blog and make money, how to start a blog step by step for beginners. अब आपके वीडियो का रिलेशन इन कीवर्ड्स में से सबसे क्लोज किसके साथ में हो सकता है, आपको उसको पिक करना है। अब से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, how to start a blog को चूज ना करके मैं करता हूँ how to start a blog for free. ये मेरा एक मेन कीवर्ड है जिसको यूज करके मैं अपने title में कहीं ना कहीं इसको फ्रेम कर सकता हूं कि how to start a blog for free as a beginner in 2021, बस काम खत्म। वैसे आपके पास में 100 कैरेक्टर्स की लिमिट होती है हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिए, तो आप चाहें तो पूरा का पूरा यूज कर सकते हैं, पर मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि उस चीज के लिए बहुत स्ट्रांगली पीछे मत पड़िए। लंबा title होता है उतना 100 हो जाता है तो गुड इनफ, नहीं होता है तो ओके। अगर चाहें तो अपने चैनल का नाम ब्रैकेट्स में बाद में लिख सकते हैं, नहीं चाहना तो मत लिखिए। अगर चाहिए आपको कि भाई how to start a blog आपको एक रखना है और उसके बाद में से फॉर एग्जांपल ऐसे करके आपको दोबारा से कुछ लिखना है कि भाई how to start a blog Step by step for step by step process for beginners. अगर आप चाहें तो इस तरीके से भी title को लिख सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि भाई आपको यहाँ पे ये वाला साइन यूज ना करके आपको कॉमा लगाना है तो आप वो भी कर सकते हैं। That is completely subjective. अगर आप ऐसे यूज करते हैं तो मैंने काफी लोगों को ये चीज करते हुए भी देखा है, तो ऐसा कुछ नहीं कि आपको हमेशा यही साइन को यूज करना है। This is not a proven technique. दूसरी चीज और एक और ट्रिक बता देता हूं आपको। मान लो कि मैंने यहाँ पे स्टार्ट अ ब्लॉग मैंने सर्च करा। अब मुझे यहाँ पे ये देखना है कि भाई how to start a blog के पहले क्या ऐसी पॉपुलर सी चीज है जो मैं यूज कर सकता हूं। तो आपको यहाँ पे स्टार्ट में आना है, अंडरस्कोर लगाना है, स्पेस बार दबाना है। इससे क्या होगा कि जो चीज सबसे ज्यादा पॉपुलर होगी उसके आगे प्रीफिक्सेस क्या सर्च करते हैं लोग उस चीज से एसोसिएटेड, वो आपको यहाँ पे पता लग जाएगा। जैसे अब मान लो कि बी अ गेमर, मैंने यहाँ पे ये लिखा। अब इसके आगे मुझे चेक करना है कि भाई मैं क्या लगाऊं आगे। तो अगर मैंने ये लिखा तो इसके आगे क्या ऐसी पॉपुलर चीजें हैं जो नॉर्मली लोग यहाँ पे सर्च करते हैं। तो अगर मैंने यहाँ पे अंडरस्कोर लगाया, स्पेस दिया, तो मुझे लिखा Rezi born to be a gamer is one of the most popular keywords. बाकी how to be a gamer, बाकी बी अ गेमर सॉन्ग, वो सभी चीजें आ जाएगी। अगर मान लो मैं यहाँ पे जाना ब्लॉगिंग, अब ब्लॉगिंग के पहले ऐसी कौन सी पॉपुलर चीजें हैं, तो मैं यहाँ पर अगर अंडरस्कोर लगा के करता हूँ तो मेरे पास सारी सारी चीजें आ जाएगी जो यहाँ पे है। अब चलो एक छोटा सा सर्च कर लेते हैं कि ये देख लेते हैं कि कौन सा वीडियो किस तरीके से title यूज कर रहा है। तो how to start a blog हमारा एक यही था, how to start a blog and make money. चलो ये करते हैं। मुझे सबसे ऊपर यहाँ पे नजर आ रहा है ये वाला वीडियो, आप देखेंगे चेक करने के हिसाब से सिर्फ 59 के इसके व्यूज हैं, 8 महीने पहले अपलोड हुआ है, पर फिर भी ये 3.5 मिलियन वाले वीडियो के ऊपर आ रहा है। क्यों आ रहा है आप ये देखिए, एक बार समझने की कोशिश कीजिए। मैंने जो एग्जैक्ट चीजें सर्च करी वो उससे मैच हो रही है, नंबर 1। पर अगर आप उसी के नीचे वाले रिजल्ट को देखेंगे, यहाँ पे create free blog and earn money online, what is Blogger, यहाँ पे वो particular keyword, set of keywords नहीं है, फिर भी वो चीज आ रही है। तो अगर जो लोग आपको ये बोलते हैं कि आप जो कीवर्ड वहां पे सर्च करते हैं वही चीज आपको एग्जैक्टली मिलती है, that is not the case, that is not true. वहीं पे अगर आप देखेंगे नीचे जो उसी हिसाब से सेम चीजें यूज कर रहे हैं, उनके काफी लोगों के जो वीडियोस हैं वो काफी नीचे भी आ रहे हैं। जैसे कि ये देखिए how to start a money making blog काफी नीचे आ रहा है, how to start a blog काफी नीचे आ रहा है। सबसे ऊपर ऐसी चीजें आ रही है जो एक्चुअली में उसके पीछे काफी सारे और रीजंस होते हैं वही चीज को आने के लिए, जिसके बारे में मैं आगे आने वाले एपिसोड्स में भी बात करूंगा। अब चलो ये तो बात हो गई कि आपको title कैसे करना है, किस तरीके से आपको कीवर्ड उसमें यूज करना है, डिस्क्रिप्शन की क्या बात करनी है। डिस्क्रिप्शन की बात करें तो मान लो कि मैंने इसी वीडियो को ओपन करा और मैंने इसको एक बार पॉज कर लेते हैं और यहाँ पे इनका डिस्क्रिप्शन चेक करते हैं, तो वी कैन क्लियरली सी कि यहाँ पे स्टार्टिंग में काफी लोग ये बोलते हैं कि स्टार्टिंग में आपको ना, आ, ये सेम जो आपका title है वो कॉपी पेस्ट करना चाहिए या फिर वही जो कीवर्ड्स है वो आने चाहिए। Of course that is a good strategy और वो नॉर्मली अगर आप करना चाहें तो डेफिनेटली कर सकते हैं, इंपैक्ट डेफिनेटली पड़ता है। अगर आपको उसके पहले भी और कोई चीज़ें यूज करनी तो आप डेफिनेटली कर सकते हो, जैसे इन्होंने यहाँ पे किया हुआ है। ऑफकोर्स थोड़ा सा पॉपुलर चैनल है तो यहाँ पे इतना मैटर नहीं करेगा उन लोगों के लिए ये चीज़। पर अगर आप देखेंगे आपके डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा नीचे, In this video we talk about how to start a blog and make money in day one. Exactly वही चीज जो यहाँ लिखी हुई है उन्होंने करी हुई है, पर यहाँ पे सिर्फ ये जो वन है इसको ओ एन ई कर दिया।
अगर आप चाहें तो आप उसी जो कीवर्ड्स हैं उसके वेरिएशंस के सेंटेंसेस बना के वहां पे इंक्लूड कर सकते हो। मेरा सजेशन रहेगा focus on two such keywords, चाहे वो लंबा वर्ड हो या छोटा सा वर्ड हो कुछ भी चलेगा, चाहे वो बहुत लंबा कीवर्ड हो छोटा कीवर्ड हो कुछ भी चलेगा, पर मेरा नॉर्मल सजेशन रहेगा आप दो यूज करिए, तीन रखते हैं एक रखते हैं, दैट इज कंप्लीटली ओके. उसका आपके वीडियो पर बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है और डेफिनेटली आप उसमें वेरिएशंस ट्राई कर सकते हैं जितना एक्सपेरिमेंट करना चाहें। कभी किसी वीडियो में दो कीवर्ड के ऊपर आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, कभी किसी वीडियो में एक पे लिखिए, कभी किसी वीडियो में तीन पे लिखिए। ऐसे एक्सपेरिमेंट करते करते आप देख सकते हैं कि कौन सी चीज आपके लिए ज्यादा अच्छे से काम कर रही है, क्योंकि all these things are very very subjective और पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर आप चीजें सीखेंगे और फिर नोट करेंगे तो आपके लिए काफी बेटर रहेगा। इसीलिए analysis is very very important, because हर एक यूट्यूब चैनल की जो चीजें होती है ना वो एकदम डिफरेंट होती है दूसरे चैनल से। उसी के साथ साथ डिस्क्रिप्शन में अगर आपको लिंक डालना चाहें, अपने ब्लॉग का लिंक डालना चाहें, अपने सोशल मीडिया का लिंक डालना चाहें, कंप्लीटली फाइन। अगर कोई हैशटैग यूज करना चाहें डेफिनेटली कर सकते हैं। काफी सारे लोग बहुत सारे कीवर्ड्स उसमें ना कॉपी पेस्ट कर देते हैं, वो भी कंप्लीटली ओके है। दैट इज कंप्लीटली समथिंग जो आप अपने पर्सनल ओपिनियन के हिसाब से कर सकते हैं। तो इस वाले वीडियो में title और डिस्क्रिप्शन के बारे में यही सारी चीजों के बारे में बात करना चाहता था। अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगता है तो जाने के पहले लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को, because why not, and subscribe to Paisa Waisa, क्योंकि कर लोगे तो बेटर है, आगे आने वाले वीडियोस में काफी हेल्प मिलेगी आपको। बाकी हमारे हंड्रेड के डेफिनेटली हो चुके हैं, तो आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो उस चीज के लिए। बाकी मैं मिलूंगा आपको कल दस बजे पैंतालीस मिनट पे एपिसोड फिफ्टीन में। तब तक के लिए टेक केयर।